the ratio of the monthly income of A and B is 6 is to 6 is to 5 है. 2200 बताया है 2200 6 to 5 and their monthly expenditure are in the ratio 4 is to 3. monthly जो इनका expenditure है 4 is to 3 है यह देखो बच्चो यह क्या है इसकी salary है और यह इसका expenditure है ठीक है यह salary है इसकी और यह expenditure अब देखो बहुत easy question है यह A की salary थी 6 रुपे या 6X 4X वह expenditure करता तो 2X इसका बच्चत होती है इसकी salary 5X थी 3X expenditure करता है 2X बसता है यह वाला concept उसी में लाव हुआ है जिसमें equally दोनों में ratio समान बसता है ना इसके पास भी दो अनुपात है इसके पास भी दोना अनुपात है और वो कहता है दोनों को बच्चत जो करते है प्रतेक विक्ति चार सो करता है यानी 400 इसके बाब दसता है यह मैं तो महां तो फटा फट गया अगर ना तो दो अनुपात की वैलु यह है तो एक अनुपात की